कि अब लोग यहां पर निर्मरवाटी का योजना कंतर गताय थे और यहां पर यह देखा जो इश्कूल है इश्कूल भवन की जो कमी लगती है वही यहां को काफी मुश्किल है कि बिल्लिंग जो जरजर हो चुकी है और यहां पर जो इसके लेंटल है बिल्कुल पूरी तरह और जो उसका रूप है वो भी बदल चुका है और कभी भी वो दस सकती है शिक्चा अधिनियम 2009 के तहट हर प्रात्मिक साला में सभी प्रकार के सुईदाय होना उचित माना गया है पन ग्राम कचलोरा के प्रात्मिक साला भवन 20 वर्स पुराना बना हुआ है जिस भवन में की बुरी इस्थीति है कहीं सज्जा लटक रहा है चत में से तुकडे तुकडे हो करके नीचे गिर रहा है वो पुरादा बिल्दिंगे वहाँ क्यों नहीं बढng दालते हैं आपको मास्टर वहाśnie क्यों नहीं बढाता है शबुस को के गर गिर रहे है इसलिए इसे किलास पे आपको दिक्कत हो इती होगी कि पांच किलास के बच्चे के जगा बेढ़ते हैं तो आपको पढ़ाई में तो बादा होता होगा इसलिए अभी वाक्ता रिष्ट में पानी अपकता रहता है जिसके बादे स्वाम बच्चों के बेढ़ने की वी दफलम ने उपाखी है इनों ने गांवाले के माध्यम से ग्राम सबा में सूचना देने के बाद में भी इसमें कोई कारवाई नहीं किया जा रहा है इस स्कूल में दो सिकचक एवं 52 चात्रों पड़ते और ये 52 चात्रों को डरा लगा रहता है कि कभी ना कभी ये स्कूल की चट गिर सकती है इसके वज़े से आज किलास एकी रूम में लगाए गिना है, इसके वज़े से एक एक किलास रूम में अख्री सब्सक्राइब करने को बोला गाँवाले को? इसके रिपेरिंग टतकाल होनी चाहिए तो आप क्या चाहते तुम्हारे लिए से तुमारे लिए दूसरा बिलिग बने कि एकी एक एक्रो डर्चार एक चाहते हैं होला उस्सा कि पिल्टां एकि डेरिंगे कर पाएंग Bolsonaro से घ्राः पा बनाभरिन वॉत नही घंची तो एक मैं इस वीडियो को इसलिए बनाया, क्योंकि मैं इसी ग्राम का निवास हूँ, एवं इसमें मेरे सामोदाई के 52 बच्चे पड़ते हैं, और मैं चाहता हूँ कि नया बेदें स्वित्रेत करें, हमारे विकास गण घुरा दूमरी के मुख्य कारे बानों, किसी नर्वरिया जी को आप फोन करें, 94-06, 63-66, पर फोन करें और हमारी मदद करें, ताकि हमारे लिए वे हमारे बच्चों के लिए नविन भवन बनाया जाए, मैं मोहनलान, मध्य प्रदूस्टे, इंडिया हनड के लिए, के लिए बुरस मध्य ठकाँ हन्तरक्त्स करें, और हमारे बेहाए, मैं में मैं अविन नविन भ गका शोदूस्टे, एस्विन आपप खलाए,